नमस्कार दोस्तों स्वागेत है आप सभी का एजुकेशन के एडिसिक्स में और चैनल पे नए हैं तो प्रीज चैनल को सब्सक्राइब कीजिए बेल आइकन दवा के तक यह वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले हमारे चैनल के मात्यम से जा सके दोस्तों CSBC के तर सब्सक्राइब को प्रभात खबर में एक अपडेट आया था कि जो भी कैंसलेशन को लेकर जो कि भववा संसकरन का जो एक्जाम है उसको स्थागित किया जाता है ऐसा एक पेपर में न्यूज आया था उस न्यूज को भी मैंने आपको अपने चैनल वाइटे एडिशन पे दिखलाया था तो आप लोगों को मैं एक चीज क्लेर करना चाहता हूँ कि उसके लिए अब यहाँ पे CSBC ने इसका खंडन किया है कि जो एक्जाम के रिलेटेट जो विकेंसी का अपडेट दिया गया था कि यह एक्जाम नहीं होगा उसको लेकर एक नोटिफिकेशन यहां को साब साब देखलाना चाहता हूँ और चुकि देखें दूसरे दिन फिर पटना संसकरन में प्रभात खबर ने यह अपडेट दे दिया था कि आप सभी का जो परिक्षा है वो परिक्षा मदनिशे जो उत्पाद और निबंधन विभाग से सिपाही की भरती है वो 27 परवर नहीं किया था कि यहां पर हमें माफ करें हमें गलती से चाप दिया हमने ऐसा करना चीए चुकि देखिए वो जो हमारे देश की संबिधान के चौथे इस्तम माने जाते हैं मीडिया और ये निउस पेपर के माध्धे में जब ये सारी चीजे प्रकाशित होके आती है तो कही यहां पर इस बिभाग के जो वेकिंसी थी जिसका एक्जाम 27 फरवरी को होना है रभिवार को ये उसी तिथी में ये एक्जाम होगा उसी समय पर एक्जाम होगा जो कि आपके अड्मिट काट पर जारी किया गया है किसी भी जिले का कोई भी एक्जाम इस्थागित नहीं किय गया है तो आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को अगर आप लोग देख रहे हैं तो प्लीज सेयर कीजे यहां पर इस्तगन की खबर जो छापी गई थी इसको पूर्णत ब्रामाक और असत्य करार दिया गया है CSBC के दवारा यानि कि आपका एक्जाम जो होगा 27 फरवरी को इसी डेट पे और उसी समय पे सपष्ट किया जाता है दोस्तों यहां पे कि उपरोग लिखित परिक्षा 27 फरवरी को होगी अता अभ्यार्थी अपने प्रविश पत्र पर जो भी अंकिति थी और समय है इस्थान है वो लिखित परिक्षा में समलित होंगे तो इसका खंडन कर दिया गया है लेकिन आपको मैं फिर से एक बार कहना चाहूंगा कि यह देखे यहां पे चुकि वहां पे जो न्यूज में कैमूर जिला के जिला पताधिकारी का भी नाम दिया गया था वहां पे तो उनका भी यहां पे एक प्रतिलिपी में नाम दे दिया ग लगाते रहें और टील एक्जाम तक वो आपको पहुंचाया जा रहा है तो प्रैक्टिस में बने रहें इसके एक्जाम के लिए all the best धन्यवाद मिल रहेंगी आपसे अगले वीडियो में